हेलो दोस्तों, तो हम समांतर श्रेणी में आज प्रश्नावली 5.2 करने वाले हैं, ठीक है। अगर इसके पहले वाले लेक्चर की बात करें तो उस लेक्चर में हम लोगों ने कंप्लीट किया था इसके एग्जाम्पल और इसके कॉन्सेप्ट को हम समझे थे। अब इसमें हम शुरू करेंगे 5.2। तो चलिए देखते हैं पहले नंबर का क्वेश्चन। देखिए, अगर उससे पहले हम बात करें तो देखिए हमें इसमें पढ़ना क्या है। हमें ये पढ़ना है कि एनवा पद ज्ञात करिए, एनवा पद ज्ञात करिए, मतलब हमें इस टाइप से ज्ञात करो, ऐसा ये हमें पढ़ना है। देखिए इसमें हम बोलेंगे कि जो प्रथम पद है, जो प्रथम पद है वो ए है और जो सर्वांतर है, जो सर्वांतर है वो हमारा डी है, ठीक है, ऐसा हम मानेंगे। जब हम ये चीज़ मानते हैं तो एनथ टर्म यानी कि एनवें पद की बात करें तो एनवा पद यानी कि ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये हमारा सूत्र यानी फॉर्मूला होता है, ठीक है। इसी फॉर्मूले पे हमें 5.2 एक्सरसाइज करनी है। तो चलिए, अब फॉर्मूला आपको याद हो गया, आपने देख भी लिया एक बार फिर से। चलिए हम इसमें पहले नंबर का क्वेश्चन करते हैं। देखिए पहले नंबर का क्वेश्चन क्या दे रखा है, बोल रहा है कि निम्नलिखित सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए जहां ap का प्रथम पद ए, सर्वांतर डी और एनवा पद ए एन है, ठीक है। ये देखिए अपने को क्या दे रखा है, अगर हम एक सारणी बनाएं तो सारणी चलिए इधर बना लेते हैं। अपने को दे रखा है ए, फिर दे रखा है डी, फिर दे रखा है एन, फिर ए एन ये दे रखा है, ठीक है। अगर हम पहले में बात करें तो जो पहला अपना दिया गया है ये सेवन है, ये डी सॉरी सॉरी सेवन और डी की वैल्यू थ्री दे रखी है, एन की वैल्यू आठ है। तो बोल रहा है कि आप ए एन बताइए कि एनवा पद फिर क्या होगा, ठीक है। सेकेंड, सेकेंड में ये बोल रहा है कि ए की वैल्यू माइनस अट्ठारह है, फिर डी की वैल्यू पता नहीं क्या है वो कैलकुलेट करना है, लेकिन एन की वैल्यू दस है और ए एन की वैल्यू ज़ीरो दे रखी है। तीसरे की अगर बात करें तो देखिए तीसरा जो दे रखा है अपने को, पहला खाली है, दूसरा अपने को दे रखा है माइनस तीन यानी डी की वैल्यू माइनस तीन, एन की वैल्यू अट्ठारह दे रखी है और ए एन की वैल्यू माइनस पाँच दे रखी है। फोर्थ की बात करें तो फोर्थ क्या दे रखा है, माइनस एट्टीन पॉइंट नाइन ए की वैल्यू है, फिर डी की वैल्यू टू पॉइंट फाइव दे रखी है और एन की वैल्यू हमसे पूछा है और यहाँ पे ये थ्री पॉइंट सिक्स दे रखा है।
फिफ्थ की अगर बात करें हम तो ये दे रखा है 3.5, ये हमारा 0, 105 और ये हमसे एन पूछ रहा है, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन है, इसको आप ट्राई कर सकते हैं अगर आपने पिछला लेक्चर देखा हो तो। चलिए अब इसमें हम समझते हैं पहले को। देखिए अपने को फॉर्मूला यूज़ करना कौन सा है, ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला यूज़ करना है। हमसे ए एन की वैल्यू पूछा है, पहले वाले में ए एन पूछा है यानी ये पूछा है, तो इसको ऐसे ही रहने देंगे बराबर। ए की वैल्यू कितनी दे रखी है सात प्लस एन, एन की वैल्यू दे रखी है आठ, तो फॉर्मूले में एन के प्लस पे आठ माइनस एक और डी की वैल्यू दे रखी है तीन, कुछ ऐसा है, ठीक है। तो यहाँ से हम निकालेंगे ए एन बराबर सात प्लस आठ में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा, सात बचेगा। तो सात गुणे तीन, तो ये आपका आ जाएगा सात प्लस सात तरीके कितना होगा इक्कीस, तो यहाँ पे इक्कीस होगा और इक्कीस और सात कितना हो जाएगा अट्ठाईस, यानी कि ए एन की वैल्यू यानी कि एनवा पद जो होगा वो अट्ठाईस होगा। सॉरी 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 आठवां पद, एन की वैल्यू कितनी है आठ, आठवां पद क्या होगा अट्ठाईस होगा, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा ट्वेंटी एट, ये आ जाएगा, ठीक है। अब चलिए पहला तो समझ में आ गया, सेकंड की बात करते हैं इसमें। Sorry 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 formula मिटा दिया हमने। चलिए दूसरा देखते हैं अपन। दूसरे में क्या दे रखा है और क्या पूछा है अपने को, ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला है। हमसे पूछा है डी की वैल्यू, मतलब ये अब हमसे पूछ रहा है, लेकिन ए की वैल्यू माइनस अट्ठारह दे रखी है, तो यहाँ पे माइनस अट्ठारह बराबर ए की वैल्यू कितनी है, सॉरी हमने कुछ गलत यहाँ कर दिया, ये नहीं है। यहाँ पर हमें ए एन की वैल्यू कितनी दे रखी है ज़ीरो, तो ए एन के प्लेस पे रखेंगे ज़ीरो बराबर ए कितना दे रखा है माइनस अट्ठारह, तो माइनस अट्ठारह प्लस एन, एन की वैल्यू कितनी है दस, तो यहाँ पे दस माइनस एक और डी हमसे पूछा है, ठीक है। चलिए तो ज़ीरो बराबर, अब एक काम करते हैं ना, इसको इसको हम चाहें तो पलट के ऐसे लिख सकते हैं, तो ऐसे लिखेंगे तो माइनस अट्ठारह प्लस दस में से एक निकलेगा तो नौ डी बराबर ज़ीरो, हम पलट दिए ये बन गया। माइनस अट्ठारह को इस साइड लेके जाते हैं तो नाइन डी बराबर आ जाएगा अट्ठारह, क्योंकि माइनस जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो d बराबर आ जाएगा अट्ठारह बटे में नौ, यानी कि नौ दूनी अट्ठारह, d की वैल्यू कितनी होगी दो, ये आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से सेकंड भी कंप्लीट होता है। चलिए अब इसके बाद हम थर्ड की बात करेंगे।
ज़रा थर्ड देखिए क्या दे रखा, अरे फिर से ए एन बराबर A plus N minus one into D. हाँ जी, इसमें हमसे ए की वैल्यू पूछ रहा है, मतलब ये हमसे पूछा जा रहा है। डी की वैल्यू माइनस थ्री है, एन की वैल्यू अट्ठारह है, ए एन की वैल्यू माइनस पाँच है। तो सबसे पहले ए एन, ए एन बराबर माइनस पाँच है बराबर ए की वैल्यू कितनी है, तो ए की वैल्यू हमसे पूछ रहा है, तो ए को ए रहने देंगे प्लस एन, एन के प्लेस पे अट्ठारह, तो लिखेंगे अट्ठारह माइनस एक और डी की वैल्यू माइनस थ्री है तो गुणे माइनस थ्री ऐसे लिखेंगे, ठीक है। हाँ जी, चलिए माइनस फाइव बराबर ए, अब देखिए माइनस और ये प्लस क्या होगा, माइनस, अट्ठारह में से एक घटाएंगे तो सत्रह गुणे तीन बचेगा, ठीक है। माइनस पाँच बराबर ए माइनस सत्रह तिया इक्यावन, ये आ जाएगा। इसको आप इधर भेजिए तो माइनस और ये माइनस इधर आएगा तो प्लस इक्यावन बराबर ए बचेगा, ठीक है। अब देखिए जब इसमें से ये घटाएंगे तो छियालीस बचेगा, यानी कि ए की वैल्यू कितनी रही होगी, छियालीस। तो यहाँ पे ए के प्लेस पे हम क्या रख देंगे, छियालीस रख देंगे, और इस तरीके से हमारा थर्ड भी कंप्लीट होता है, ठीक है। चलिए देखिए ये इतना टफ नहीं है, इसीलिए हम आपको थोड़ा सा आ, मतलब उतना ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये हमने पिछले टर्न पे कर रखा है। अब हम फोर्थ की बात करेंगे। देखिए फार्मूला ए एन, अब हमसे एन की वैल्यू पूछा है, मतलब ये वाली वैल्यू हमसे पूछी जा रही है। अब लेकिन ए एन की वैल्यू 3.6 दे रखी है, ए एन की वैल्यू कितनी है 3.6, तो यहाँ रखिए 3.6 बराबर। अब ए, ए आपको कितना दे रखा है, माइनस अट्ठारह दशमलव नौ plus N minus one into D, और डी की वैल्यू है 2.5, तो ये रखा है 2.5, ये रख देंगे, ठीक है। अब ज़रा इसको ना इधर लेके आओ, तो 3.6 प्लस अट्ठारह दशमलव नौ बराबर ये आपका बनेगा 2.5 एन माइनस वन, ये हमारा बन जाएगा, ठीक है। अब क्या करिए, इसमें इसको जोड़िए तो नौ छः पंद्रह होता है, ठीक है, तो पाँच आठ तीन ग्यारह और एक बारह, और ये बनेगा बाईस, तो बाईस दशमलव पाँच बनेगा बराबर ये आ गया two point five N minus one. अब देखिए ये गुणा में है तो इधर आएगा तो भाग में चला जाएगा, तो बाईस दशमलव पाँच बटे में पच टू पॉइंट फाइव बराबर एन माइनस वन ये बनेगा। दशमलव से दशमलव हटा दीजिए, पच्चीस बटे दो सौ होता है और पच्चीस नवा होता है आपका पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस, ये आ जाएगा। यानी कि हमको ये देखने को मिल रहा है कि n माइनस वन की वैल्यू नाइन है तो n की वैल्यू नाइन प्लस वन यानी कि आ जाएगी टेन, तो n की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन आ जाएगी। कोई कन्फ्यूज़न नहीं। चलिए तो ये चीज़ हम आ, समझ गए।
इसके आगे मूव करते हैं और हम देखेंगे अब पांचवा नंबर, सॉरी ये फोर्थ था, इसके बाद हम पांचवा की बात करेंगे। हाँ जी, चलिए फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। अपने को ना देखिए ए एन की वैल्यू इस बार पूछा है, मतलब ये वैल्यू हमसे पूछा है, ए एन बराबर इज इक्वल्स टू ए की वैल्यू तीन दशमलव पाँच दे रखी है तो तीन दशमलव पाँच प्लस एन की वैल्यू एक सौ पाँच है, एन की वैल्यू एक सौ पाँच दे रखी है, हाँ जी। <clears throat> तो ये एक सौ पाँच माइनस एक और डी की वैल्यू दे रखी है ज़ीरो, डी की वैल्यू कितनी है ज़ीरो, ये तो ए एन बराबर आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव प्लस, देखिए एक सौ चार तो यहाँ बचेगा गुणे ज़ीरो, लेकिन ज़ीरो से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ज़ीरो, तो ए एन बराबर तीन दशमलव पाँच प्लस ज़ीरो, तो ए एन की वैल्यू आ जाएगी तीन दशमलव पाँच। यानी कि इसका जो एनवा पद होगा, जो इसका एनवा पद होगा वो पद होगा तीन दशमलव पाँच। एनवा पद क्या होगा तीन दशमलव पाँच, ठीक है। चलिए तो इस तरीके से हमारा ये पहले नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हाँ जी, चलिए अब हम बात करते हैं सेकंड नंबर के क्वेश्चन की। दूसरा नंबर देखिए क्या दे रखा है, बोल रहा है कि अच्छा दूसरे में आपका दूसरा, हाँ दूसरे में दो क्वेश्चन है और दोनों ऑब्जेक्टिव यानी कि ऑप्शनल क्वेश्चन है, बहुविकल्पी है। बोल रहा है कि निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य दीजिए, ये हमसे पूछ रहा है। तो इसमें देखिए मतलब औचित्य दीजिए का मतलब इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। दूसरा में पहला देखिए, बोल रहा है कि एक ap है जो दस सात चार ये इस तरीके से है। बोल रहा है कि का का तीसवां पद क्या होगा, तीसवां पद ये हमें बताना है, ठीक है। ऑप्शन इसमें सेलेक्ट करके बस बता देना है। अब देखिए तीसवां पद बोला है तो ए एन बराबर फॉर्मूला यूज करेंगे A plus N minus one into D. अब यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू की बात करें तो ए बराबर कितना दे रखा है दस। अगर डी की हम बात करें तो सात में से दस घटाएंगे, ब, हाँ सात में से दस घटाएंगे तो माइनस तीन बचेगा, ठीक है।
अब देखिए ये हो गया, ये मिल गया, ये मिल गया। अब देखिए तीसवां पद का मतलब n की वैल्यू कितनी है, तीस है, ये क्वेश्चन में दे रखा है। अब हमें बताना है इसमें से तीसवां पद यानी कि ए तीस अपने को बताना है। फॉर्मूला है ए, ए की जगह दस plus n minus one, n की जगह तीस, तो तीस माइनस एक गुणे डी, और डी की जगह क्या है माइनस तीन, तो ये दे रखा है। तो ये आ जाएगा दस प्लस तीस में से एक निकलेगा तो उनतीस गुणे माइनस तीन, ये दे रखा है, बराबर दस। अब देखिए माइनस और प्लस क्या होगा, माइनस होगा। अब देखिए ये बन जाएगा उनतीस गुणे तीन, ठीक है, तो ये दस माइनस तीन नवा सत्ताईस को सात दो बचेगा, तीन दूनी छः और दो आठ, माइनस सत्तासी में दस जोड़ेंगे तो ये आएगा माइनस सतहत्तर। ऑप्शन मैच कराइए, ऑप्शन माइनस सतहत्तर दे रखा है सी ऑप्शन में, तो हम कहेंगे कि पहले का सी ऑप्शन करेक्ट है, पहले का सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। चलिए जी, अब पहला हो गया। अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं, इसी में दूसरे की, दूसरा में दूसरा। चलिए समझिए दूसरा क्या दे रखा है हमसे। ये बोल रहा है कि एक कोई ap है, वो माइनस तीन माइनस एक बटे दो फिर दो ऐसे बोल रहा है कि ग्यारहवां पद क्या होगा, ग्यारहवां पद बताना है कि ये क्या होगा, ठीक है। चलिए ये कोई ap है तो हम बोलेंगे कि अच्छा ग्यारहवां पद बोला है तो इसमें से ए की वैल्यू कितनी होगी माइनस तीन, अगर डी निकालें तो इसमें से ये घटाएंगे, मतलब माइनस एक बटे दो में से माइनस तीन घटाएंगे, तो यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस एक बटे दो माइनस माइनस प्लस तीन, ठीक है। जब ये तीन बटे एक लिख सकते हैं, एलसीएम लेंगे तो दो और एक का एलसीएम दो आएगा, दो एक कम दो तो एक का एक में गुणा करेंगे तो माइनस एक प्लस एक दूनी दो तो दो तिहाई छः। अब ये छः में से एक घटाएंगे तो पाँच बटे दो बचेगा, यानी कि जो इसका सर्वांतर आएगा वो पाँच बटे में दो आएगा। क्या आएगा, पाँच बटे में दो। हाँ जी ठीक है, तो इसका मतलब d की वैल्यू आ गई है पाँच बटे में दो। अच्छा n की वैल्यू दे रखी है ग्यारह, n की वैल्यू ग्यारह, ग्यारहवां पद बोल रहा है ना, तो n की वैल्यू कितनी है ग्यारह।
चलिए अब हम हमें ग्यारहवां पद बताना है, तो ए ग्यारह बराबर, अच्छा फॉर्मूला क्या होता है, ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब ए की वैल्यू दे रखी है माइनस तीन प्लस डी की वैल्यू कितनी है, डी सॉरी एन की वैल्यू ग्यारह, तो ग्यारह में से एक घटाएंगे और डी की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो डी की वैल्यू दे रखी है पाँच बटे में दो, तो ये रहा पाँच बटे में दो, ठीक है, बराबर माइनस तीन, अब प्लस ग्यारह में से एक घटाएंगे तो दस गुणे पाँच बटे में दो, तो दो पचे दस, ये आ जाएगा माइनस तीन प्लस पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस में से तीन घटाएंगे तो बचेगा बाईस, यानी कि ग्यारहवां पद हम हम यहाँ बता रहे हैं ए इलेवन, तो यानी कि ग्यारहवां पद आएगा बाईस, ग्यारहवां पद क्या आएगा बाईस। तो अगर दूसरे में दूसरे की बात करें तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट है, तो इसका बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट, ठीक है। चलिए ये कॉपी करिए, आगे फिर बढ़ते हैं अपन। चलिए जी अब हम बात करेंगे थर्ड नंबर के क्वेश्चन की। हाँ जी चलिए थर्ड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड नंबर में क्या दे रखा है कि निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त स्थानों या रिक्त खानों के पदों को ज्ञात करिए, ठीक है। चलिए हम इसमें तीसरे में पहले की बात कर रहे हैं, थर्ड में फर्स्ट की बात कर रहे हैं। क्या दे रखा है यहाँ पे हमसे ये बोल रहा है, अरे पहले की बात करें तो जो पहला पद दे रखा है दो है, दूसरा खाली है, लेकिन तीसरा छब्बीस ये दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा, हमसे पूछ रहा है दूसरा पद। अगर हम इसमें बात करें तो ये पहला है, ये दूसरा है और ये हमारा तीसरा है, ऐसा ही है। तो हमें पहला पद तीसरा पद दिया है, दूसरा पद हमसे पूछ रहा है, कैसे बताएंगे? तो देखिए ए टू की बात करें तो ए टू का फॉर्मूला क्या होगा, ए प्लस यानी दूसरा पद। तो अच्छा अगर हम इसकी बात करें तो आप थोड़ा गौर से समझिएगा, अगर यहाँ पे हम केवल दूसरे पद की बात कर रहे हैं तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू। n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू। तो जब n की वैल्यू टू हो जाएगी तो अब आगे समझिए a की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो a की वैल्यू दे रखी है, a की वैल्यू है टू, तो a की वैल्यू टू दे रखी है, ठीक है। तो n की वैल्यू टू, a की वैल्यू टू, तो हमें a2 बताना है। फॉर्मूला देखिए तो a2 बराबर A plus two minus one into D. तो ए टू बराबर ए की प्लेस पे क्या है, दो प्लस दो में से एक घटाएंगे तो एक गुणे डी। लेकिन फंस गया मामला कि डी कैसे निकाला जाए, तो डी आप इसकी हेल्प से निकाल सकते हैं। ज़रा देखिए कैसे लिखेंगे, ए थ्री, और ए थ्री का मतलब ये थर्ड टर्म, और थर्ड टर्म क्या दे रखा है छब्बीस, तो ए थ्री बराबर A plus three minus one into D, ये हमारा फॉर्मूला होता है। ए थ्री की वैल्यू दे रखी है छब्बीस बराबर ए की वैल्यू दे रखी है दो, ए की वैल्यू दो है, दो प्लस तीन में से एक घटाएंगे तो दो डी ये बचेगा। ठीक है, इसको ज़रा इधर लाइए तो छब्बीस में से दो घटाएंगे तो बचेगा टू डी, छब्बीस में से दो घटाएंगे तो चौबीस, और चौबीस बराबर दो डी, तो डी बराबर क्या जाए, गुणे में इधर आएगा तो भाग, तो चौबीस बटे में दो, यानी ये आ जाएगा हमारा बारह। ठीक है, यानी कि डी की वैल्यू कितनी आ गई बारह। ज़रा यहाँ पुट करिए तो टू प्लस डी, अरे यहाँ रखेंगे ना वन इंटू डी के प्लेस पे बारह, तो ये तो दो प्लस बारह एक कम बारह, और ये आ जाएगा बारह और दो चौदह। ठीक है, यानी कि हम देख रहे हैं कि ये दूसरा पद जो होगा वो चौदह होगा, तो दूसरा पद क्या होगा चौदह। बात आ गई समझ में? अरे ठीक है, चलिए अब हम इसी में सेकंड की बात करेंगे। हाँ जी, चलिए अब सेकंड की बात करते हैं। दिया क्या है, बोल रहा है कि पहला खाली है, दूसरा नंबर दे रखा है वो तेरह है, तीसरा फिर खाली है, चौथा नंबर जो दे रखा है वो तीन है, ऐसा कुछ दे रखा है। हमें पहला और तीसरा बताना है। अगर इसको देखा जाए तो ये पहला टर्म है, ये दूसरा है, ये तीसरा है और ये चौथा है, ऐसा कुछ है, ये दे रखा है। अगर हम बात करें, मान लें कि ए वन की वैल्यू ए है, तो इसको हम अपने तरफ से मान लेते हैं ए है। ठीक है, अब देखिए अगर हमें ए थ्री या ए वन कैलकुलेट करना हो तो ए वन तो हम कैलकुलेट कर लेंगे और ए थ्री भी कैलकुलेट कर लेंगे, लेकिन हाँ इसमें एक बात ध्यान रखना है कि मान लेते हैं इसमें कि जो पहला पद है, पहला पद वो ए है और जो सर्वांतर है और जो सर्वांतर है वो सर्वांतर डी है। ऐसा हम मान लेते हैं कि पहला पद ए और सर्वांतर आपका डी दे रखा है। ठीक है, जरा आगे की कहानी समझिए। हम देखना चाहते हैं ए टू, ए वन और ए थ्री, लेकिन ए टू की हेल्प से हम निकालेंगे। किसकी हेल्प से? ए टू की, ए टू और ए फोर की हेल्प से। तो अगर ए टू देखा जाए तो ए टू बराबर होगा A plus two minus one into D. ठीक है, मतलब ए टू बराबर, ए टू की वैल्यू कितनी दे रखी है? तेरह। तो ए टू बराबर है तेरह और ए तो ए है, प्लस टू में से वन घटाएंगे तो वन इंटू डी ये बचेगा, वन डी इसको ये लिख सकते हैं, यानी इसे लिख सकते हैं कि ए प्लस डी बराबर कितना आ गया है? तेरह। ये पहला समीकरण हो गया। उसी तरीके से ए फोर की अगर बात की जाए तो ए फोर बराबर ए प्लस फोर माइनस एक इंटू डी ये होगा। ए फोर, अच्छा ए फोर की वैल्यू अपने को दे रखी है और ए फोर की वैल्यू कितनी है? तीन है। तो यहाँ रखेंगे तीन बराबर ए प्लस चार में से एक घटाएंगे तो तीन और ये डी, तो इसे हम लिख सकते हैं ए प्लस थ्री डी बराबर तीन, हम ये लिख सकते हैं। ये हमारा आ गया दूसरा समीकरण। देखिए मानने वाली चीज़ और ए और डी थी तो दो वेरिएबल हैं, दो चर हैं, तो दो समीकरण तो सॉल्व कर सकते हैं अपन। मतलब हम ये कहेंगे कि आप क्या करिए कि पहले में से पहले में से दूसरे को या दूसरे में से पहले को, तो दूसरे में से पहले को घटा दीजिए। तो जब दूसरे में से पहले को घटाएंगे मतलब सेकेंड माइनस फर्स्ट, दूसरा ए प्लस थ्री डी बराबर तीन है तो ए प्लस थ्री डी बराबर क्या दे रखा है? तीन। और अगर पहले की बात करें तो ए प्लस डी बराबर तेरह दे रखा है, ए प्लस डी बराबर तेरह, ये घटाइए। जब घटाएंगे तो ये ऐसे होगा, ये कैंसल, थ्री डी में से वन डी घटाएंगे तो टू डी बचेगा बराबर तीन में से तेरह घटाएंगे तो माइनस दस बचेगा, तीन में से तेरह घटाएंगे तो माइनस दस बचेगा, तो डी बराबर आ जाएगा माइनस दस बटे में दो, काटेंगे तो आएगा दो पचे दस यानी माइनस पाँच। तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? माइनस पाँच आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? डी की वैल्यू माइनस पाँच आ गई। अब इसे आप किसी में पुट कर दीजिए, तो इसे हम पुट कर लेते हैं पहले में। तो पहले में इसे रखने पर a plus डी और ये d की वैल्यू आ गई है माइनस पाँच बराबर ये आपका दे रखा है तेरह, तो तेरह, तो a minus plus minus पाँच बराबर आ गया तेरह, तो ए बराबर आ गया तेरह प्लस पाँच, ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस, और तेरह पाँच कितना हो गया अट्ठारह, यानी कि प्रथम पद अट्ठारह आ गया और सर्वांतर आपका माइनस पाँच आ गया। यहाँ लिखिए ए की वैल्यू आ गई अट्ठारह और सर्वांतर आपका आ गया माइनस पाँच। अब आसानी से आप निकाल सकते हैं ए वन और ए वन तो निकल गया ना, ये क्या आपका दे रखा है ए वन ही है। अब हमें कैलकुलेट करना है ए थ्री, ठीक है, ए थ्री निकालना है। हाँ जी, चलिए अब हम ए थ्री देखेंगे तो ए थ्री बराबर A plus three minus one into D आएगा, तो ए थ्री बराबर आ जाएगा ए, ए के प्लेस पे रखेंगे अट्ठारह प्लस तीन में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा दो, तो हम रखेंगे दो और डी की वैल्यू कितनी है तो डी की वैल्यू माइनस पाँच, तो माइनस पाँच रख देंगे। अट्ठारह माइनस और प्लस माइनस और दो पच्चीस कितना आएगा दस, घटाएंगे तो आ जाएगा आठ, कितना आएगा आठ, यानी कि तीसरा पद जो आपका आने वाला है वो आठ होगा। क्लियर है? चलिए ये समझ में आ गया। तो अब हम थर्ड की बात करेंगे। देखिए अगर ये दो क्वेश्चन शुरुआत के दो क्वेश्चन कर लेते हैं अगर आप, तो आपका सारा डाउट इसमें से क्लियर हो जाएगा कि अगर आ, मतलब एनमा पद पूछे या उससे रिलेटेड कोई चीज़ आती है तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, इतनी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस कर रखी होगी तो ऐसा होगा। ठीक है, चलिए अब हम थर्ड की इसमें बात करते हैं। थर्ड क्या दे रखा है अपने को, बोल रहा है कि पहला तो पाँच है लेकिन दूसरा गायब है, तीसरा भी आपका गायब है, चौथा दे रखा है नौ सही एक बटे दो, ठीक है, ये दे रखा है। अच्छा, नौ सही एक बटे दो को नौ, दो नौ अट्ठारह एक उन्नीस, तो इसको लिख सकते हैं उन्नीस बटे में दो, तो इसे हम लिख सकते हैं उन्नीस बटे में दो, ये हम लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए जी, अगर हम बात करें तो ये हमारा ए वन है, ये हमारा ए टू है, ये हमारा ए थ्री है और ये हमारा ए फोर है, कुछ ऐसा दे रखा है। ठीक है, अगर हम बात करें दूसरे और तीसरे वाले की, तो ज़रा समझिए कि ए थ्री की वैल्यू, अगर पहला पद हम मान लें ए और सर्वांतर डी, मान लें कि पहला पद ए है और सर्वांतर डी है, तो ए थ्री की value A plus three minus one D आएगा, यानी हम लिखेंगे ए प्लस थ्री में से वन घटाएंगे तो टू डी, तो ए थ्री की वैल्यू आ गई ए प्लस टू डी, ये हमारा आ गया पहला समीकरण। ठीक है, अब हम बात करते हैं ए सॉरी ए थ्री तो हम पहले देख चुके हैं, अब ए टू ए टू की बारी है, तो ज़रा ए टू देखिए। ए टू बराबर आ जाएगा A plus two minus one into D, यानी ए टू बराबर आ जाएगा ए प्लस टू में से वन घटाएंगे तो वन डी, यानी ए टू बराबर आएगा ए प्लस डी आपका। ये दूसरा समीकरण आपका हो गया, ठीक है। देखिए हमें चाहिए ए और डी, ए और डी अगर मिल जाता है तो आंसर आ गया, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें ए की तो ए वन बराबर पाँच है, यानी ए की वैल्यू कितनी है पाँच, तो ए थ्री बराबर हम रखेंगे पाँच प्लस टू डी, ये रख देंगे, और ए टू बराबर हम रख देंगे पाँच प्लस डी। अब देखिए हमें केवल डी चाहिए और यहाँ से अब आसानी से निकल सकता है। ये चौथा पद है तो हम लिखेंगे ए फोर बराबर A plus four minus one into D, ये लिखेंगे। ए फोर की वैल्यू कितनी दे रखी है उन्नीस बटे में दो बराबर ए, और ए आपका दे रखा है पाँच प्लस चार में से एक घटाएंगे तो तीन और ये डी बचेगा। इसको ज़रा इधर लाइए, उन्नीस बटे में दो माइनस पाँच बराबर थ्री डी बचेगा, प्लस है इधर आएगा तो माइनस ये बचेगा, बटे में एक करेंगे एलसीएम दो होगा, ठीक है। दो एक कम दो तो एक का उन्नीस में गुणा करेंगे तो उन्नीस माइनस एक दूनी दो तो दो पचे दस बराबर थ्री डी ये आएगा। उन्नीस में से दस घटाएंगे तो नौ बटे में दो बराबर थ्री डी बचेगा, ठीक है। अब देखिए थ्री डी है यहाँ डिवाइड होगा, अरे गुणा इधर आएगा तो भाग, तो नौ बटे में दो गुणे तीन बराबर डी, यानी डी की वैल्यू जो आएगी नौ बटे में तीन दो, अच्छा एक काम करें तीन तरीके कितना होगा नौ, तीन बटे दो आएगा, यानी डी की वैल्यू कितनी आएगी तीन बटे में दो, डी की वैल्यू कितनी आएगी तीन बटे में दो। अब यहाँ से ए थ्री देखा जाए तो ए थ्री पाँच प्लस दो गुणे तीन बटे दो ये आएगा, दो से दो कैंसल, पाँच और तीन कितना हो जाएगा आठ, यानी ए थ्री की वैल्यू कितनी आ जाएगी आठ आ जाएगी, ठीक है। अगर हम ए टू की बात करें तो पाँच प्लस डी की वैल्यू कितनी है तीन बटे में दो, तो देखिए दो पचे दस तिहाई तेरह और ये आ जाएगा तेरह बटे में दो। अब इतनी मैथ आपको आती है, ठीक है, इतना आपको आता है, इतना आप कर सकते हैं ये जोड़ने वाला काम। चलिए ये बात समझ गए, तो यानी कि हम ये समझे कि ए थ्री की वैल्यू आठ और ए टू की वैल्यू तेरह बटे में दो होगी, ठीक है, कॉपी कर लीजिए। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ नंबर के क्वेश्चन की।
हाँ जी, चलिए अब फोर्थ अपन समझते हैं। इसमें फोर्थ क्या दे रखा है, देखिए आप बोर्ड स्क्रीन पे देख सकते हैं। जो आपको फोर्थ नंबर का क्वेश्चन दे रखा है, बोल रहा है माइनस फोर पहला है, दूसरा खाली है, तीसरा भी खाली है और चौथा भी खाली है, और एक दो तीन, हाँ हाँ जी एक और खाली है ये भी, और लास्ट में आपको दे रखा है छः। ठीक है, तो अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये आपका ए फोर दे रखा है, ये आपका ए फाइव और ये आपका ए सिक्स दे रखा है। ठीक है, ऐसा दे रखा है। तो अपने को ए वन और ए वन की वैल्यू कितनी है, माइनस फोर, तो हम मान लेंगे इसमें कि जो पहला पद है, पहला पद वो दे रखा है ए और ए की वैल्यू कितनी है, माइनस चार। अगर हम सर्वांतर की बात करें यानी कॉमन डिफरेंस यानी कि डी होगा, ऐसा मान लेते हैं कि सर्वांतर क्या होगा, डी होगा। तो अब देखिए अगर हम सबसे पहले काम करें कि ए सिक्स निकाल लें, ये ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि ए मिल गया है, डी चाहिए और डी यहाँ से आपको आसानी से मिल जाएगा। तो अगर हम ए सिक्स लिखें तो ए सिक्स बराबर लिखेंगे A plus six minus one into D. A की वैल्यू कितनी दे रखी है, माइनस चार, तो माइनस चार प्लस में छः में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा, पाँच, और ये डी। लेकिन ए सिक्स की वैल्यू कितनी है, छः के बराबर, तो यहाँ छः रखिए। इसको ज़रा इधर लाइए तो माइनस इधर आएगा तो प्लस बराबर फाइव डी ये बनेगा, छः और चार दस होगा, ये बराबर फाइव डी, तो डी बराबर आ जाएगा दस बटे में पाँच, यानी कि पाँच दूनी दस। ठीक है, यानी कि जो सर्वांतर आया है वो दो होगा। अब देखिए आपको ए भी मिल गया, डी भी मिल गया, ए टू निकाल सकते हैं एकदम आसानी से। ए टू बराबर होगा A plus two minus one into D. A की वैल्यू कितनी दे रखी है, माइनस चार, तो यहाँ रखिए माइनस चार प्लस दो में से एक घटाएंगे तो एक, और डी की वैल्यू कितनी दे रखी है, दो, तो ये ये आपका आएगा माइनस चार और प्लस दो, तो ये आ जाएगा माइनस दो, यानी कि ए टू की वैल्यू आपकी आएगी माइनस दो, तो यहाँ रखेंगे आप माइनस दो। ठीक है, चलिए अब हम ए थ्री की बात कर लेते हैं। तो ए थ्री जो आपका आएगा A plus three minus one into D ये आएगा।
ए के प्लेस पे यहाँ पर हम रखेंगे माइनस चार प्लस थ्री में से वन तो टू, और डी की जगह क्या रखेंगे दो, डी की जगह दो, तो ये आपका आएगा माइनस चार प्लस दो दूनी चार, ओवरऑल ये आ जाएगा ज़ीरो। ठीक है, यानी ए थ्री की वैल्यू आपकी आएगी ज़ीरो। बात समझ में आ रही है। ए फोर की अगर बात करें तो ए फोर बराबर आपका आएगा A plus four minus one into D. A की वैल्यू आपकी माइनस चार दे रखी है तो माइनस चार प्लस चार में से एक घटाएंगे तो तीन, और डी की वैल्यू आपकी दे रखी है दो। ठीक है, तो माइनस चार और तीन दूनी कितना आएगा छः, तो छः में से चार घटाएंगे तो कितना बचेगा दो बचेगा। यानी कि ए फोर की वैल्यू आपकी कितनी आ गई है दो, ए फोर की वैल्यू कितनी है दो है। ठीक है, चलिए अब आगे की कहानी समझते हैं। अब ए फाइव अपने को निकालना है। ए फाइव बराबर A plus five minus one into D ये आएगा। ए की वैल्यू कितनी है माइनस चार, तो माइनस चार प्लस पाँच में से घटाएंगे तो चार, और डी की वैल्यू जो आपकी आएगी वो डी की वैल्यू कितनी दे रखी है दो, तो ये आ जाएगा। तो माइनस चार प्लस चार दूनी कितना होगा आठ होगा। अब आठ में से चार घटाएंगे तो बचेगा कितना चार, तो ए फाइव की जो वैल्यू आपकी आई है वो चार हो जाएगी। तो ए फाइव की वैल्यू कितनी होगी आपकी चार। ठीक है, कहानी समझ में आ रही है। तो अब यहाँ से आपको समझना है कि अगर कोई वैल्यू पूछती है तो ये वैल्यू इस तरीके से कैलकुलेट की जाएगी। ठीक है, चलिए। हाँ जी, चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर मतलब इसी में पाँचवें की। पांचवा दे रखा है, पहला खाली है, दूसरा आपका अड़तीस दे रखा है, तीसरा आपका खाली, चौथा भी खाली है आपका, पांचवा भी खाली और छठा आपका माइनस बाईस दे रखा है। ठीक है, ये दे रखा है अपने को। चलिए समझते हैं यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हमारा ए वन है, ये हमारा ए टू है, ये हमारा ए थ्री, ये ए फोर दे रखा है और ये आपका ए फाइव है और ये आपका ए सिक्स दे रखा है। ठीक है, अब यहाँ पे अगर बात की जाए तो हम मान लेते हैं कि जो पहला पद है, जो आपका पहला पद है वो पहला पद आपका ए है और जो सर्वांतर है सर्वांतर वो हम मान लेते हैं डी है। सर्वांतर क्या है, डी है। तो अगर हम ए टू और ए सिक्स की हेल्प लें तो वहाँ से ए और डी की वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो पहले हम ए टू और ए सिक्स को सॉल्व करेंगे। अगर हम ए टू की बात करें तो ए टू बराबर क्या होगा, A plus two minus one into D, और ए टू की वैल्यू अड़तीस दे रखी है तो अड़तीस बराबर ए प्लस दो में से एक घटाएंगे तो एक इंटू डी ये बचेगा। यानी कि अगर इसको लिखें तो हम इसको लिख सकते हैं, इसको इधर और इसको इधर कर दीजिए। ए प्लस डी बराबर कितना होगा, अड़तीस। इसको हम पहला समीकरण मान लें, ठीक है। चलिए आगे की कहानी समझिए। हम ए सिक्स की बात कर रहे हैं तो ए सिक्स बराबर आपका होगा A plus six minus one into D. A six की वैल्यू आपकी माइनस बाईस दे रखा है, ए प्लस सिक्स में से वन घटाएंगे तो आपका फाइव डी ये बचेगा, ठीक है। इसे अगर लिखें तो ए प्लस फाइव डी बराबर आप लिखेंगे माइनस बाईस, ए प्लस फाइव डी बराबर माइनस बाईस, ये आपका हो जाएगा दूसरा समीकरण। आप क्या करिए, दूसरे में से पहले को घटा दीजिए, तो दूसरे में से पहले को घटाइए, दूसरा ये पहला ये, पहला दे रखा है ए प्लस डी बराबर अड़तीस, ये दे रखा है। अब इसको घटाना है तो यहाँ माइनस यहाँ माइनस यहाँ, ये कैंसिल होगा। पाँच में से ये घटाएंगे तो चार डी बचेगा, और इसमें से ये घटाएंगे तो देखिए दो और आठ दस होगा, तीन और दो पाँच और एक छः आ जाएगा, माइनस ये, तो डी बराबर माइनस साठ बटे में चार, ये आ जाएगा माइनस पंद्रह, यानी कि डी की वैल्यू कितनी आ गई है, माइनस पंद्रह आ गई है। तो ए की, अच्छा ए की वैल्यू निकालनी है, इसे आप पहले में पुट कर दीजिए, इसे आप पहले में पुट कर दीजिए, तो ए प्लस माइनस पंद्रह बराबर अड़तीस ये आएगा, ए माइनस पंद्रह बराबर अड़तीस ये, ठीक है। अब देख, अरे माइनस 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 और प्लस माइनस होगा तो ए बराबर आ जाएगा अड़तीस, और ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस पंद्रह और आ जाएगा पाँच आठ तेरह और तीन एक चार और चार एक पाँच, सॉरी आठ पाँच तेरह को तीन और तीन एक चार और एक पाँच, तिरपन आ जाएगा। यानी कि ए की वैल्यू कितनी आ गई है, तिरपन आ गई है, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू तिरपन और डी की वैल्यू जो आई है वो आई है माइनस पंद्रह, बात ठीक है। अब हमसे ए वन, ए वन तो पता चल गया ना कि यही है। ए थ्री की बात करते हैं तो ज़रा समझिए, ए थ्री बराबर लिखेंगे आप A plus three minus one into D, ये लिखेंगे।
ठीक है, चलिए ए थ्री बराबर आप लिखेंगे ए, ए की वैल्यू कितनी दे रखी है तिरपन, तो तिरपन प्लस तीन में से एक घटाएंगे तो दो, और डी, डी की वैल्यू कितनी है माइनस पंद्रह, तो माइनस पंद्रह ये रखेंगे, तो ये आएगा तिरपन माइनस और प्लस क्या होगा माइनस, और पंद्रह दूनी तीस, जब तिरपन में से तीस घटाएंगे तो ये बचेगा तेईस, कितना बचेगा तेईस। ठीक है, तो ए थ्री की, अच्छा ए वन की वैल्यू आ गई तिरपन और ए थ्री की वैल्यू आ गई तेईस। अब ए फोर देखा जाए तो ए फोर कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, तो ए फोर बराबर आएगा A plus four minus one into D, यानी कि ए फोर बराबर ए, ए की वैल्यू कितनी है तिरपन प्लस फोर में से वन थ्री और डी की वैल्यू माइनस पंद्रह। ठीक है, मतलब तिरपन माइनस और प्लस माइनस पंद्रह तिया पैंतालीस, बचेगा कितना तेरह में से पाँच तो आठ बचेगा। ठीक है, तो ये आठ आ जाएगा, यानी कि चौथा जो टर्म होगा वो आठ होगा। ऐसे ही अगर पांचवें की अपन बात करें, ये अब हटा देते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं पांचवें की, यानी ए फाइव बराबर आएगा A plus five minus one into D, ये आएगा। ए फाइव बराबर ए की वैल्यू कितनी दे रखी है तिरपन प्लस फाइव में से वन तो फोर, और डी की वैल्यू कितनी दे रखी है माइनस पंद्रह, तो माइनस पंद्रह ये आ गया। अब देखिए यहाँ से तिरपन माइनस और प्लस माइनस और पंद्रह चौक को साठ, जब घटाएंगे इसमें से तो माइनस सात बचेगा। ठीक है, ये आ जाएगा। तो देखिए इस तरी इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड यहीं पे कंप्लीट होता है। ठीक है, अब चलिए इसको कॉपी करिए, इसके आगे देखते हैं।